नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके official YouTube channel Guruji special classes में। मैं हूं NIMAI SANA, आपके समक्ष उपस्थित हूं साइकोलॉजी विषय वस्तु को लेकर। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं शिक्षण अधिगम के सिद्धांत टॉपिक पर बेस्ड PRACTICESET 1 के बारे में। जैसे कि आप सब जानते हैं कि हम शिक्षण अधिगम के सिद्धांत टॉपिक के अंतर्गत बहुत सारे महत्वपूर्ण पॉइंटों पर हमने डिस्कशन की है। अब उन पॉइंटों पर बेस्ड किस तरीके के प्रश्न आपके एग्जाम्स में बन सकते हैं और बनते हैं, उन्हीं पर आज की क्लास में हम डिस्कशन करेंगे। चलिए start करते हैं आज की क्लास और जानते हैं शिक्षण अधिगम के सिद्धांत पर बेस्ड PRACTICESET 1 के पहले क्वेश्चंस को। पहला क्वेश्चन है स्टूडेंट्स आपके लिए, शिक्षण अधिगम के प्रमुख विषय कौन से हैं? यानी कि जो आपने शिक्षण अधिगम के सिद्धांत टॉपिक को पढ़ा उसके अंतर्गत मैंने सबसे पहले आपको बताया था कि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया किसे कहते हैं। ठीक, तो शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के अंतर्गत प्रमुख विषय कौन से हैं ये आपको बताने। ऑप्शन फर्स्ट कहता है कला एवं विज्ञान, ऑप्शन सेकंड कहता है कला, ऑप्शन थर्ड है विज्ञान और ऑप्शन फोर्थ है इनमें से कोई नहीं। अब आपको बताना है कि शिक्षण अधिगम के प्रमुख विषय इसमें से कौन से हैं, यानी कि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के अंतर्गत जो आपने शिक्षण अधिगम की विशेषताओं को जाना उनसे रिलेटेड शिक्षण अधिगम के प्रमुख विषय कौन से होते हैं। तो I hope यदि आपने कंटेंट को बहुत अच्छे से कवर किया होगा तो इस क्वेश्चंस के राइट ऑप्शंस को आप इजीली बता सकते हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया हुआ है कि शिक्षण अधिगम जो है एक प्रकार की कला भी है और ये विज्ञान भी है, यानी कि शिक्षण अधिगम के अंतर्गत हम कला एवं विज्ञान दोनों ही करते हैं। इसीलिए शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के जो प्रमुख विषय हैं वो आपके कला एवं विज्ञान हो जाएंगे, क्योंकि सिर्फ कला नहीं हो सकता और सिर्फ विज्ञान भी नहीं हो सकता और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसीलिए आपको पता होगा कि शिक्षण अधिगम की प्रमुख विषय के रूप में हम कला एवं विज्ञान दोनों को मानते हैं। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका कला एवं विज्ञान। I hope आपने भी क्वेश्चंस के राइट ऑप्शंस लगा लिए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं सेकंड क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। तो सेकंड क्वेश्चन आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि शिक्षण अधिगम का अर्थ बताइए। देखिए, जो आप टीचिंग लर्निंग जो करते हैं, यानी कि शिक्षण अधिगम के सिद्धांत टॉपिक के अंतर्गत जो सबसे पहले आपने जाना कि शिक्षण अधिगम क्या होता है, तो इसके अर्थ को आपको बताना है कि इसका डेफिनेशंस क्या है, यानी कि इसकी जो मीनिंग है वो क्या है, शिक्षण अधिगम का वास्तविक मतलब क्या है ये आपको बताना है। ऑप्शन फर्स्ट कहता है शिक्षा का मार्गदर्शन करना, ऑप्शन सेकंड कहता है शिक्षण की समस्त प्रक्रियाओं का संगठन, ऑप्शन थर्ड कहता है सीखने की कला और ऑप्शन फोर्थ कहता है उपयुक्त सभी। अब आपको बताने हैं कि वास्तव में जो आपने शिक्षण अधिगम के सिद्धांत के अंतर्गत जो भी शिक्षण अधिगम पढ़ा है तो इस शिक्षण अधिगम का वास्तविक अर्थ क्या है, यानी कि इसका मतलब क्या है, क्यों आप इस टॉपिक को, इस पॉइंट को पढ़ रहे हैं और शिक्षण अधिगम जो आप पढ़ रहे हैं इसके पीछे का रीजन क्या है।
तो एज अ टीचर जब आप अपनी कक्षा में शिक्षण करते हैं तो उसके दौरान जब आप शिक्षण करते हैं तो आपसे बच्चे बहुत कुछ सीखते हैं, यानी कि वो अधिगम करते हैं, और आप शिक्षण करते हैं क्योंकि आप सिखाने के लिए जाते हैं। तो जब ये प्रक्रिया है वो सीखने सिखाने की प्रक्रिया, तो इसके अंतर्गत आप बहुत सारी गतिविधियों को करते हैं, और जब आप बहुत सारी गतिविधियों को करते हैं तो उसके अंतर्गत आपको बताना है कि शिक्षण अधिगम का अर्थ बताइए। तो पहला ऑप्शन आपका है शिक्षा का मार्गदर्शन करना। देखिए मार्गदर्शन करना सही है, लेकिन शिक्षक की भूमिका किस तरीके से होती है, एक फैसिलिटेटर के रूप में होती है, यानी कि एक सुविधा प्रदाता, एक मार्गदर्शक, एक निर्देशनकर्ता, ठीक है। तो इस तरीके से बहुत सारे रूप में शिक्षा, एक शिक्षक का व्यवहार होता है, शिक्षक को व्यवहार करने होते हैं। लेकिन यहाँ पर पहले ऑप्शन में बताया गया आपसे कि शिक्षा का मार्गदर्शन करना, बात सही है, लेकिन सेकंड ऑप्शन कहता है कि शिक्षण की समस्त प्रक्रियाओं का संगठन, और थर्ड ऑप्शन कहता है सीखने की कला। तो देखिए सीखने की कला भी सही बात है कि जो सीखना होता है ये भी एक तरीके से कला होती है, और इसके साथ साथ आपको जो है पेशेंस रखकर मेहनत भी करनी होती है, तभी आप चीज़ों को सीख सकते हैं। और ऑप्शन फोर्थ है उपयुक्त सभी। देखिए तीनों ही ऑप्शन आपके बेस्ट हैं, लेकिन जो शिक्षा का मार्गदर्शन करना और सीखने की कला, ये दोनों ही पॉइंट आपके आ जाते हैं ऑप्शन नंबर बी में कि शिक्षण की समस्त प्रक्रियाओं का संगठन, यानी कि शिक्षण के दौरान आप क्या करते हैं, बहुत सारी गतिविधियां करते हैं, आप भी करते हैं, बच्चे भी करते हैं, और बहुत सारी गतिविधियां होती है। तो जितने भी शिक्षण के अंतर्गत आप प्रक्रियाएं करते हैं उन सभी प्रक्रियाओं का ये क्या है, एक संगठन है, यानी कि एक ग्रुप है। यानी कि जितने भी क्रियाएं आप करते हैं, चाहे आप बच्चों के लिए करें या बच्चे अपने स्वयं के सीखने के लिए करें, और इनसे रिलेटेड जो भी मैनेजमेंट है वो शिक्षण के अंतर्गत जो भी गतिविधियां आप करते हैं उन सभी प्रक्रियाओं का क्या है, संगठन है। इसीलिए अगर आप ऑप्शंस के अकॉर्डिंग देखेंगे तो बेस्ट ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, क्योंकि ऑप्शन ए एंड सी भी कहीं ना कहीं ऑप्शन बी में ही समाहित है। इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा बी, कि शिक्षण की समस्त प्रक्रियाओं का संगठन ही शिक्षण अधिगम कहलाता है। आई होप आप भी मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे और इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या पूछता है। तो नेक्स्ट प्रश्न आपसे पूछता है स्टूडेंट थर्ड कि शिक्षण अधिगम किस प्रकार की क्रिया है, यानी कि देखिए जो आप शिक्षण अधिगम करते हैं ये किस प्रकार की क्रिया है ये आपको बताना है। ऑप्शन फर्स्ट कहता है सीखने की क्रिया है, ऑप्शन सेकंड कहता है स्टूडेंट्स यहाँ पर थोड़ा सा टाइपिंग एरर है, ये सिखाने की क्रिया हो जाएगा, यानी सीखने की क्रिया ऑप्शन सेकंड हो जाएगा सिखाने की क्रिया, ऑप्शन थर्ड हो जाएगा कौशल युक्त क्रिया, और ऑप्शन फोर्थ हो जाएगा चिंतन की क्रिया। अब आपको बताना है कि जो भी आपने शिक्षण अधिगम के अंतर्गत सीखा है उनसे रिलेटेड आपको क्या लगता है कि शिक्षण अधिगम किस प्रकार की क्रिया है। इन चारों ऑप्शनों में आपको बेस्ट ऑप्शन तक पहुंचना होगा। आई होप आप क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक पहुंच पाए होंगे कि शिक्षण अधिगम के अंतर्गत बच्चे सीखने की क्रिया करते हैं, टीचर सिखाने की क्रिया करते हैं, और जो भी टॉपिक को सिखाना होता है उस टॉपिक से रिलेटेड टीचर को चिंतन भी करना होता है। जब आप अपनी योजना बनाते हैं, लेसन प्लान तैयार करते हैं, तो उस दौरान किस उदाहरण को आपको रखना है, कौन से उदाहरण बच्चे को देना है, और जब आप शिक्षण करते भी हैं तब भी आप सोच विचार करते हैं कि कौन से उदाहरण से ये बात बिल्कुल स्पष्ट हो जाए। बहुत सारे उदाहरण ऐसे भी होते होंगे जो आपके लेसन प्लान में नहीं होते, लेकिन आपको समझाते हुए बहुत सारे उदाहरण ऐसे उठाने पड़ते हैं जिससे आप उस बात को, उस मैसेज को उन बच्चों तक पहुंचा पाए। तो इसके लिए आप चिंतन भी करते हैं। लेकिन आपसे पूछा गया कि शिक्षण अधिगम किस प्रकार की क्रिया है। तो देखिए स्टूडेंट, जब आप टीचिंग करते हैं, यानी कि Micro Teaching के अंतर्गत जब आप सिखाने के लिए जाते हैं और बच्चे आपसे सीखने के लिए आते हैं और आप बहुत सारी सोच विचार करते हैं, इस दौरान आप प्रश्नोत्तर मेथड का यूज़ करते हैं, बहुत सारे प्रोजेक्ट मेथड का यूज़ करते हैं, डाल्टन विधि का यूज़ करते हैं। ये सभी गतिविधियां आप किस लिए करते हैं? जितने भी आपने शिक्षण सूत्र पढ़े हैं, जितने भी आपने शिक्षण के सिद्धांत पढ़े हैं, जितने भी आपने शिक्षण की विधियां पढ़ी है, सूक्ष्म शिक्षण पढ़े हैं, इन सब का क्या रोल होता है स्टूडेंट्स? कि इनका रोल ये होता है कि आपके अंदर एक स्किल को डेवलप करें, टीचिंग स्किल को, ताकि आप जितना ज़्यादा अभ्यास करेंगे, जितना ज़्यादा प्रैक्टिकली वर्क करेंगे इन दो सालों तक, जो अब आप बीएड या फिर डीएलएड का प्रशिक्षण लेते हैं, उस दौरान ये सभी एक्टिविटीज़ जितना ज़्यादा आप करेंगे एज अ टीचर, उतना ही ज़्यादा आपकी स्किल डेवलप होगी। और कौन सी स्किल आप डेवलप करने के लिए बीएड या फिर डीएलएड करते हैं, तो आप करते हैं टीचिंग स्किल। तो इसीलिए स्टूडेंट, जो शिक्षण अधिगम जो प्रक्रिया है वो एक तरीके से कौशल युक्त प्रक्रिया है, यानी कि ये एक स्किल से रिलेटेड प्रक्रिया, एक प्रोसेस है जो आप बार बार, आपके पास नॉलेज काफ़ी होता है लेकिन आपको वो प्रैक्टिकली करना होता है, तभी आपके बिहेवियर में वो सारे चेंजेस आते हैं और आप एक बेहतर अध्यापक बनते हैं। जब आपका प्रभाव उन बच्चों पर पड़ता है, आपकी बातें वो इजीली समझ पाते हैं। तो स्टूडेंट्स, ये कौशल युक्त प्रक्रिया है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा कौशल युक्त क्रिया, क्योंकि सीधा सीधा आपसे पूछा गया कि शिक्षण अधिगम किस प्रकार की क्रिया है, तो आपको बताना है इन चारों ऑप्शन में जो बेस्ट ऑप्शन है वो है कौशल युक्त क्रिया, क्योंकि कौशल के अंतर्गत आप सीखने की क्रिया भी करते हैं, आप सिखाने की क्रिया भी करते हैं और आप चिंतन की क्रिया भी करते हैं। क्योंकि बहुत सारी गतिविधियां स्टूडेंट्स यहाँ पर आप खुद भी सीखते हैं और उन गतिविधियों को आप जो आप रॉन्ग करते हैं, जो आप गलत गतिविधियां करते हैं, उसको भी आप ध्यान रखते हैं कि इस गतिविधि को मुझे दोबारा नहीं दोहराना है। कभी-कभी ऐसा होता है कि आप पढ़ाते हुए कुछ बोलना चाहते हैं और आपका प्रोनाउंसिएशन सही ढंग से नहीं हो पाता, यानी उच्चारण आप सही ढंग से नहीं कर पाते, कभी अटक जाता है, तो आप उस बात को दोबारा से रिपीट करते हैं। तो ये नहीं है कि आप उसमें सीखते नहीं हैं, आप भी सीखते हैं, आप सिखाते भी हैं और आप चिंतन भी करते हैं। इसीलिए ये पूरे प्रोसेस क्या है, कौशलयुक्त क्रिया के अंतर्गत आते हैं। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका कौशलयुक्त क्रिया। I hope आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। तो फोर्थ क्वेश्चन आपसे कहता है स्टूडेंट, शिक्षण अधिगम के कौन से मुख्य अंग होते हैं, यानी कि शिक्षण अधिगम के जो मुख्य अंग होते हैं वो कौन से होते हैं, ये आपको बताने हैं। ऑप्शन फर्स्ट कहता है सीखने एवं सिखाने वाला, ऑप्शन सेकंड कहता है सिखाने एवं पढ़ाने वाला, ऑप्शन थर्ड कहता है ए और बी दोनों, और ऑप्शन फोर्थ कहता है इनमें से कोई नहीं। अब आपको बताना है कि शिक्षण अधिगम के कौन से मुख्य अंग होते हैं, यानी कि इसके मेन पार्ट शिक्षण अधिगम के अंतर्गत कौन से होते हैं, ये आपको बताने हैं। यदि आपने शिक्षण अधिगम को डिटेल में पढ़ा है और आपने मेरे कंटेंट को अच्छे से देखा है तो आप इजीली इस प्रश्न का राइट ऑप्शन बता सकते हैं, क्योंकि शिक्षण अधिगम के अंतर्गत जो अंग होते हैं वो मैंने आपको बताए हैं कि सीखने एवं सिखाने वाले होते हैं, क्योंकि सिखाने एवं पढ़ाने वाले नहीं हो सकते, क्योंकि एक होते हैं बच्चे जो अधिगम करते हैं, सीखते हैं, और एक होते हैं टीचर जिनको सिखाना चाहते हैं, जो शिक्षण करते हैं। और ये प्रोसेस है शिक्षण अधिगम का, जिसके अंतर्गत शिक्षक सिखाते हैं और बच्चे सीखते हैं। ठीक, तो इसीलिए ऑप्शन बी में देखिए सिखाने एवं पढ़ाने की बात की गई है। सिखाना और पढ़ाना बात दोनों ही सेम है, इसीलिए बी ऑप्शन नहीं हो सकता। और जब बी नहीं होगा तो सी भी नहीं हो सकता, क्योंकि सी में बताया ए और बी दोनों, और बी इसमें भी आ रहा है, इसलिए बी सी ऑप्शन भी नहीं हो सकता। और डी ऑप्शन कहता है इनमें से कोई नहीं। तो बचा हुआ ऑप्शन आपका है ए कि सीखने एवं सिखाने वाला, यानी सिखाने वाला होता है टीचर जो शिक्षण करते हैं, और जो सीखने वाला होता है वो होते हैं छात्र जो अधिगम करते हैं। तो मुख्य शिक्षण अधिगम के कौन से मुख्य अंग होते हैं, तो इसके मुख्य अंग है सीखने एवं सिखाने वाला, और ये मैंने आपको कंटेंट के दौरान बताया हुआ है। आई होप आपने भी क्वेश्चंस के राइट ऑप्शंस इजीली लगा लिए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या पूछता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं फिफ्थ क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। तो फिफ्थ क्वेश्चन आपसे कहता है शिक्षण प्रक्रिया के सामान्य सूत्र के प्रतिपादक कौन है। देखिए जो आप टीचिंग प्रोसेस करते हैं इसके सामान्य जो सूत्र होते हैं इसके प्रतिपादक कौन है ये आपको बताना है। ऑप्शन फर्स्ट है रूसो, ऑप्शन सेकंड है हर्बर्ट स्पेंसर, ऑप्शन थर्ड है स्किनर और ऑप्शन फोर्थ है मॉन्टेसरी। अब आपको बताना है कि शिक्षण प्रक्रिया के जो सामान्य सूत्र के प्रतिपादक हैं वो कौन है। शिक्षण अधिगम के सामान्य सिद्धांत, और दूसरा मैंने आपको टॉपिक पढ़ाया था शिक्षण अधिगम के मनोवैज्ञानिक सिद्धांत। तो शिक्षण अधिगम के सामान्य सिद्धांत के अंतर्गत मैंने आपको बताया था कि इसके अंतर्गत दो शिक्षा शास्त्री आते हैं, कामेनियस एवं हर्बर्ट स्पेंसर। इन दोनों ने शिक्षण के सामान्य सिद्धांत प्रतिपादित किए थे, जिनको वर्तमान समय में शिक्षण सूत्र के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पर आपसे सीधा-सीधा वहीं से प्रश्न उठाया गया है कि शिक्षण प्रक्रिया के सामान्य सूत्र के प्रतिपादक कौन है। तो देखिए ऑप्शन रूसो है तो ये नहीं हो सकता, हर्बर्ट स्पेंसर है, ऑप्शन थर्ड है स्किनर, ये भी नहीं थे, और ऑप्शन डी है मॉन्टेसरी, ये भी नहीं थे, क्योंकि जो शिक्षण के सामान्य सिद्धांत दिए हैं, यानी कि शिक्षण अधिगम के जो सामान्य सिद्धांत दिए हैं वो कामेनियस एवं हर्बर्ट स्पेंसर ने दिए हैं, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन में कहीं पर भी कामेनियस नहीं है बट हर्बर्ट स्पेंसर है, इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका हर्बर्ट स्पेंसर। आई होप आपने भी क्वेश्चन के राइट ऑप्शन इजीली लगा लिए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट सिक्स क्वेश्चन आपसे क्या पूछता है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपसे पूछा गया है कि किस शिक्षण प्रक्रिया में बालक के संज्ञान की वस्तुओं को आधार बनाकर अज्ञात वस्तुओं की जानकारी दी जाती है। यानी कि किस शिक्षण प्रक्रिया में, यानी कि कौन से टीचिंग प्रोसेस में बालक की संज्ञान की वस्तुओं को आधार बनाकर, यानी कि जो बालक संज्ञान यानी कि जिसके बारे में बालकों के पास ज्ञान होता है, जिन वस्तुओं के बारे में बच्चे जानते हैं, उनको आधार बनाकर यानी उनको बेस बनाकर आप अज्ञात वस्तुओं की जानकारी देते हैं। यानी कि जिन वस्तुओं को बच्चे नहीं जानते हैं आप उनकी जानकारी देते हैं। ये आप टीचिंग प्रोसेस के किस कंडीशंस के दौरान करते हैं? ऑप्शन फर्स्ट कहता है आपसे अज्ञात की ओर, ऑप्शन सेकंड कहता है आपसे ज्ञान की ओर, ऑप्शन थर्ड कहता है ज्ञात से अज्ञात की ओर, और ऑप्शन फोर्थ कहता है अज्ञात से ज्ञात की ओर। यानी कि यहाँ पर आपको बताना है कि जब आप टीचिंग प्रोसेस करते हैं तो आप बालक की संज्ञान की वस्तु यानी कि जो बालक जिन वस्तुओं के बारे में जानकारी रखते हैं उनको बेस बनाकर यानी कि उनको आधार बनाकर आप उनसे रिलेट करते हुए जो बच्चे नहीं जानते हैं उसके बारे में जानकारी देते हैं। तो ये आप किस प्रोसेस के अंतर्गत करते हैं? तो ये आप शिक्षण सूत्र, इसमें कौन सा शिक्षण सूत्र यूज़ करते हैं? जो मैंने आपको ग्यारह शिक्षण सूत्र बताए हैं उन शिक्षण सूत्रों में से आप किसी एक शिक्षण सूत्र का प्रयोग करते हैं। अब आपको यहाँ पर बताना है कि आप कौन से शिक्षण सूत्र का प्रयोग इसके अंतर्गत करते हैं। तो जो बच्चे जानते हैं यानी कि जो ज्ञात चीज़ें जानते हैं उनसे आप बच्चों को अज्ञात चीज़ों के बारे में जानकारी देते हैं। तो इसीलिए ना तो ये अज्ञात की ओर होगा और ना ही ज्ञान की ओर होगा और ना ही अज्ञात से ज्ञात की ओर होगा, क्योंकि बच्चे जिस चीज़ को जानते हैं जो ज्ञात होती है उनको, और फिर आप उनसे रिलेट करते हैं, उनको बेस बनाकर आप उन्हें अज्ञात चीज़ों की जानकारी देते हैं। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ज्ञात से अज्ञात की ओर। आई होप आपने भी क्वेश्चंस के राइट ऑप्शंस इजीली लगा लिए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या पूछता है। तो नेक्स्ट प्रश्न आपसे पूछता है स्टूडेंट्स कि दिल्ली भारत की राजधानी है, यह किस शिक्षण अधिगम का उदाहरण है? देखिए दिल्ली भारत की राजधानी है, ये आप किसी भी बच्चे से पूछेंगे कि भारत की राजधानी क्या है तो वो इजीली बता पाएंगे। तो दिल्ली भारत की राजधानी है, ये किस शिक्षण अधिगम का उदाहरण है, यानी कि शिक्षण अधिगम के अंतर्गत आप किसका उदाहरण बताएंगे? ऑप्शन फर्स्ट है ज्ञात की ओर, ऑप्शन सेकंड है अज्ञात की ओर, ऑप्शन थर्ड है अज्ञात से ज्ञात की ओर, और ऑप्शन फोर्थ है ज्ञात से अज्ञात की ओर। अब आपको बताना है कि दिल्ली भारत की राजधानी है, ये शिक्षण अधिगम का कौन सा उदाहरण है। तो देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर दिल्ली भारत की राजधानी है, अगर आप एक छोटे बच्चे से भी पूछेंगे जो बच्चा बोल सकता है और थोड़ी बहुत चीज़ों को समझ सकता है, यानी कि दूसरी तीसरी क्लास का बच्चा होगा, वो इजीली जानता है कि दिल्ली हमारे देश की राजधानी है। ठीक, तो ये एक बच्चे के लिए क्या है, ज्ञात चीज़ें हैं। तो ये इसके बारे में एक फैक्चुअल है, या किसी को नहीं भी पता होगा तो वो भी जान जाएगा कि दिल्ली क्या है, हमारे देश की राजधानी है। तो जब उसे जान जाएगा तो वो ज्ञात चीज़ें हो जाएगी, लेकिन उनसे रिलेट करते हुए आप कहीं किसी दिशा में जा नहीं रहे। इसीलिए ये जो प्रश्न है, इस प्रश्न का जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ज्ञात की ओर, क्योंकि ये फैक्चुअल चीज़ें होती हैं और ये चीज़ें बच्चे मैक्सिमम जानते हैं, जिनको नहीं पता उनको एक बार बताने से वो भी जानते हैं। तो यहाँ पर आप किसी चीज़ को रिलेट करते हुए किसी दूसरी दिशा में लेकर नहीं जा रहे, इसीलिए ये ना तो अज्ञात से ज्ञात की ओर होगा और ना ही ज्ञात से अज्ञात की ओर होगा।
और अज्ञात की ओर भी नहीं हो सकता, क्योंकि 95% केसेस में बच्चों को पता होता है कि हमारे भारत देश की राजधानी क्या है या हमारे देश का नाम क्या है और हमारे देश की राजधानी क्या है। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका ज्ञात की ओर। कभी-कभी स्टूडेंट्स ऐसे प्रश्न भी आते हैं जो बहुत आसान होते हैं लेकिन आपको कंफ्यूज कर देते हैं और आप सोचते हैं कि इस प्रश्न का जो राइट ऑप्शन है वो इतना आसान कैसे हो सकता है। कभी-कभी इस गलतफहमी में भी हम क्वेश्चनों को गलत करते हैं, इसलिए हमें चीज़ों को ऑथेंटिक वे में समझना है, क्योंकि एग्जामिनर का माइंड सेटअप किस तरीके से एग्जाम से प्रश्नों को बनाएगा वो उन पर डिपेंड करता है। तो इसलिए हमें सारी चीज़ों को सही ढंग से लेकर चलना है। आई होप आपने भी क्वेश्चन के राइट ऑप्शन ईजिली लगा लिए होंगे और इस प्रश्न को भी समझ पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट एट्थ क्वेश्चन आपसे क्या पूछता है। तो एट्थ क्वेश्चन आपसे कहता है स्टूडेंट्स, स्थूल से सूक्ष्म की ओर का मुख्य उदाहरण दीजिए। यानी स्थूल, स्थूल का मतलब होता है स्टूडेंट जिस चीज को आप देख सकते हैं, स्पष्ट कर सकते हैं, स्पर्श कर सकते हैं, यानी कि जो मोटी-मोटी वस्तुएं होती है जिनको आप देख सकते हैं, उठा सकते हैं, उनको आप स्थूल कहते हैं। और एक होते हैं सूक्ष्म, यानी कि जो बहुत बारीक चीज़ें होती हैं, जैसे मान लीजिए सुई धागा हो गया, ये बहुत सूक्ष्म चीज़ें, बहुत ही छोटी-छोटी चीज़ें, बहुत सारे जिनकी दृष्टि क्षमता कमज़ोर होती है वो चीज़ों को देख भी नहीं पाते, लेकिन नॉर्मल वस्तुएं जिनको आप ऐसे ही इजीली देख पाते हैं उनको हम स्थूल कहते हैं। तो स्थूल से सूक्ष्म की ओर ये एक शिक्षण सूत्र है जो मैंने आपको शिक्षण सूत्र के अंतर्गत पढ़ाए हैं। तो ये स्थूल से सूक्ष्म की ओर का मुख्य उदाहरण आपको बताना है, यानी कि इसका मेन एग्जाम्पल क्या है ये आपको बताना है। ऑप्शन फर्स्ट कहता है मॉडल, ऑप्शन सेकंड कहता है वाक्य, ऑप्शन थर्ड कहता है शब्द और ऑप्शन फोर्थ कहता है वर्ण। ठीक, तो यहाँ पर आपको बताना है कि स्थूल से सूक्ष्म की ओर का मुख्य उदाहरण क्या है। अब आप बताइए कि स्थूल से सूक्ष्म की ओर का मुख्य उदाहरण आपके हिसाब से क्या हो सकता है। तो स्टूडेंट्स अगर आप चारों ऑप्शन देखेंगे तो आप सबसे पहले देखिए ये जो वाक्य है, वाक्य से रिलेट करते हैं, क्योंकि एक वाक्य में बहुत सारे शब्द होते हैं और उन शब्दों से उन शब्दों में बहुत सारे वर्ण होते हैं। यानी कि आप जब एक सेंटेंस को पढ़ते हैं तो वो एक वाक्य कहलाता है और वाक्य में बहुत सारे शब्द होते हैं, तीन चार पाँच, किसी में दो भी होते हैं, ठीक है, तो मैक्सिमम पाँच भी होते हैं और भी बहुत सारे शब्द होते हैं। और यदि आप एक शब्द को तोड़ते हैं आपको वहाँ पर बहुत सारे वर्ण दिखते हैं, यानी जैसे स्वर, व्यंजन, तो अलग-अलग तरीके के वर्ण आपको देखने को मिलते हैं। तो ये कहीं ना कहीं जो है स्थूल चीज़ें नहीं है, बट जो मॉडल है, यानी कि मॉडल का यूज़ जब आप करते हैं अपने कक्षा शिक्षण के दौरान, जैसे कि मान लीजिए आप परमाणु के बारे में पढ़ाते हैं या आप किसी ऐसी चीज़ के बारे में पढ़ाते हैं जिसको माइक्रोस्कोप से देखा जाता है। ज़्यादातर इस तरीके के कंडीशन को हम कब करते हैं, जब हम विज्ञान विषय को पढ़ते हैं तब हम बहुत सारी ऐसी गतिविधियां होती हैं जिनको हमें पढ़ने के लिए मॉडल का सहारा लेना पड़ता है। तो मॉडल के माध्यम से स्टूडेंट्स हम एक स्थूल चीज़ों को देखते हैं, क्योंकि वो सूक्ष्म चीज़ें हम बिना माइक्रोस्कोप के देख नहीं सकते, यानी सूक्ष्मदर्शी के बिना हम देख नहीं सकते, जो बहुत छोटी-छोटी चीज़ों के बारे में जानकारी देते हैं। तो उनको समझने के लिए हमें क्या करना होता है, स्थूल चीज़ों को देखना होता है। इसीलिए स्थूल से सूक्ष्म की ओर, यानी कि जब आप मोटी-मोटी वस्तुओं से बहुत छोटी-छोटी सूक्ष्म वस्तुओं के बारे में जानकारी देते हैं तो इसके लिए आप मॉडल का सहारा लेते हैं। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका मॉडल। आई होप आप भी क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट नाइन्थ क्वेश्चन आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि वाक्यांशों, मुहावरों आदि का ज्ञान सर्वप्रथम किस प्रक्रिया में दिया जाता है। यानी कि जो वाक्यांश होते हैं या फिर जो आपके मुहावरे होते हैं, इनका ज्ञान सर्वप्रथम किस प्रक्रिया में दिया जाता है, यानी कि इनका ज्ञान आप कब देते हैं। ऑप्शन फर्स्ट कहता है कठिन से सरल की ओर, ऑप्शन सेकंड कहता है सरल से कठिन की ओर, ऑप्शन थर्ड कहता है सरल से सूक्ष्म की ओर, और ऑप्शन फोर्थ कहता है स्थूल से सूक्ष्म की ओर। तो स्टूडेंट्स मुहावरे आदि का ज्ञान यानी कि जो वाक्यांश होते हैं, यानी कि जैसे कि आप एक सेंटेंस का यूज करते हैं या फिर आप मुहावरे का यूज करते हैं, तो इनका यूज आप किस प्रक्रिया के दौरान करते हैं, यानी कि सर्वप्रथम आप इसका यूज कब करते हैं और इसका यूज किस लिए किया जाता है। क्या आप कठिन से सरल चीज़ों की जानकारी देने के लिए आप मुहावरे का यूज करते हैं, या फिर सरल से कठिन की ओर, यानी कि सरल चीज़ों के माध्यम से आप कठिन चीज़ों के बारे में जानकारी देने के लिए करते हैं, या फिर सरल से सूक्ष्म की ओर, और या फिर स्थूल से सूक्ष्म की ओर। तो स्टूडेंट्स पहली बात तो ये इसका सी ऑप्शन नहीं हो सकता, क्योंकि सरल से सूक्ष्म की ओर कोई भी शिक्षण सूत्र नहीं होते हैं। जितने भी शिक्षण सूत्र होते हैं ग्यारह, वो मैंने आपको डिटेल में बता दिए हैं, तो आपने कहीं पर भी सरल से सूक्ष्म की ओर नहीं पढ़ा होगा। दूसरी बात स्टूडेंट, जैसे हम मुहावरे पढ़ते हैं या फिर वाक्यांश पढ़ते हैं तो हम क्या करते हैं, पूरे सेंटेंस को पढ़ते हैं और उसका एक ही अर्थ, उसका मीनिंग निकाल लेते हैं। या फिर आप जो मुहावरे पढ़ते हैं तो उसका अर्थ निकाल लेते हैं, यानी कि दो चार शब्दों को मिलाकर आप एक वाक्यांश या फिर मुहावरे के फॉर्म में पढ़ते हैं, जो लोकोक्तियाँ या मुहावरे कहलाते हैं। उनका यूज़ जब आप करते हैं तो आप उनका अर्थ अलग तरीके से डिटेल में निकालते हैं। तो वो क्या होता है कि मुहावरे एक ऐसी चीज़ है कि जब आप एक मुहावरे का उपयोग करते हैं या फिर किसी वाक्यांश का यूज़ करते हैं तो वो एक सरल चीज़ है, मतलब वो इजीली आप उसको समझ सकते हैं और फिर उससे जो है उसके अर्थों के बारे में जब आप जाएंगे तो उसके अलग-अलग तरीके से वर्णन कर पाएंगे। तो कहीं ना कहीं ये क्या होता है, सरल से कठिन की ओर को दर्शाता है। यानी कि सबसे पहले आप मुहावरे को जानेंगे तो वो मुहावरे एक ऐसा वर्ड होता है, मतलब एक ऐसे वाक्यांश होते हैं जिसको आप इजीली ध्यान रखते हैं और अपने डेली बोलचाल में यूज़ करते हैं, और उसके माध्यम से आप कुछ मीनिंगफुल बातों को करना चाहते हैं जिसके लिए आपको शॉर्ट फॉर्म में मुहावरे का यूज़ करना होता है। तो इसीलिए सरल से कठिन की ओर हम जाते हैं जब हम एक मुहावरे का यूज़ करते हैं, क्योंकि मुहावरे इजीली हमें याद होते हैं। जैसे नाच ना जाने आंगन टेढ़ा, इसका मतलब क्या होता है कि जिसको कुछ आता नहीं है वो हमेशा एक्सक्यूज़ निकालता है, बहाने निकालता है। अलग-अलग तरीके की बातों को कर सकते हैं हम, जो हम इसके बारे में अलग-अलग तरीके से वर्णन कर सकते हैं। तो जब हम वर्णन करते हैं वो चीज़ें कठिन होती है, और नाच ना जाने आंगन टेढ़ा, ये जो एक वाक्यांश या फिर मुहावरे है, ये क्या है, एक सरल चीज़ है, इसके अर्थ अलग अलग भिन्न भिन्न हो सकते हैं। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा सरल से कठिन की ओर, क्योंकि इसमें ना तो आप कोई मोटी मोटी वस्तु को दिखाकर सूक्ष्म चीज़ों को दिखा रहे हैं, तो इसलिए ना तो डी ऑप्शन होगा और ना ही कठिन से सरल की ओर आपने कोई शिक्षण सूत्र पढ़ा है। तो कहीं ना कहीं इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका सरल से कठिन की ओर। आई होप आप मेरी बातों को समझ पाए होंगे। स्टूडेंट, जो भी शिक्षण सूत्र मैंने ग्यारह आपको बताए हैं, उन्हीं शिक्षण सूत्रों को आगे पीछे करके भी ऑप्शंस बनाए जाते हैं। जैसे आपने पढ़ा है सरल से कठिन की ओर, लेकिन यहाँ पर ए ऑप्शन में है कठिन से सरल की ओर। तो ये आपने कभी भी नहीं पढ़ा होगा कि आप सबसे पहले कठिन चीज़ें सीखते हैं और फिर सरल चीज़ें। ऐसा ना तो आपको टीचर सिखाता और ना ही आप कभी सीख सकते हैं, क्योंकि अगर आपको पहली बार शुरुआत में अगर आपको कठिन चीज़ें दिया जाएगा तो आप उसे जो है छोड़ देंगे या उससे दूर भागने की कोशिश करेंगे। तो इसलिए ऐसा कोई शिक्षण सूत्र होता नहीं है, क्योंकि शिक्षण सूत्र का यूज़ टीचर एज जो शिक्षण प्रोसेस है उसको ईजी बनाने के लिए करते हैं। जितने भी आप साइकोलॉजिकल पॉइंट्स पढ़ रहे हैं अभी तक, जो भी टॉपिक्स पढ़ रहे हैं, कहीं ना कहीं इस टॉपिक को पढ़ने का मतलब ये है कि एक शिक्षक के अंदर ऐसे गुण विकसित हो जाए जिससे वो किसी भी टॉपिक को बहुत आसान शब्दों में इजी वे में चीज़ों को डिलीवर कर पाए। ठीक है, तो इसीलिए आप ये साइकोलॉजिकल जो भी सीडीपी है या फिर टीचिंग स्किल्स है या फिर आप लाइफ स्किल के बारे में जो भी पढ़ेंगे, इनका सिर्फ और सिर्फ एक ही उद्देश्य है कि आप इसको आसान भाषा में ईजी लैंग्वेज में बच्चों तक पहुंचाए उस मैसेज को। ठीक है, तो इसके लिए आप गतिविधियां करते हैं, इसलिए कठिन से सरल की ओर नहीं हो सकता और ना ही सरल से सूक्ष्म की ओर होगा, और स्थूल से सूक्ष्म की ओर यहाँ पर आप कोई मोटी मोटी वस्तु से कोई सूक्ष्म बातों की ओर लेकर नहीं जा रहे, तो इसलिए डी ऑप्शन भी नहीं हो सकता। तो बचा हुआ ऑप्शन आपका बी इसका राइट है कि आप वाक्यांश या मुहावरे का यूज इसलिए करते हैं क्योंकि आप सबसे पहले सरल चीज़ें बताते हैं और उससे कठिन चीज़ों की ओर अग्रसर होते हैं। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन इस practiceset का आज की क्लास का। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। लास्ट क्वेश्चन आपसे स्टूडेंट्स कहता है, पूर्ण से अंश की ओर इस शिक्षण प्रक्रिया में मुख्य तत्व क्या-क्या दिए जाते हैं। यानी कि जो पूर्ण से अंश की ओर है, ये एक शिक्षण सूत्र आपने पढ़ा होगा स्टूडेंट्स, इस शिक्षण प्रक्रिया में मुख्य तत्व यानी कि मेन जो तत्व है वो क्या-क्या दिए जाते हैं। ऑप्शन फर्स्ट कहता है वाक्य, ऑप्शन सेकंड कहता है शब्द और ऑप्शन थर्ड कहता है वर्ण और ऑप्शन फोर्थ कहता है ये सभी। तो आप आपको बताना है, तो अब आपको बताना है कि जो पूर्ण से अंश की ओर शिक्षण सूत्र है इसमें कौन-कौन से मुख्य तत्व होते हैं। तो स्टूडेंट्स आप शिक्षण सूत्र के नाम से ही समझ सकते हैं, पूर्ण का मतलब होता है कंप्लीट चीजें और अंश का मतलब होता है उसके छोटे-छोटे भाग। तो जब आप एक कंप्लीट वस्तु को बताते हैं और फिर उसके छोटे-छोटे भागों के बारे में डिटेल करते हैं तो वो क्या होता है आपके पूर्ण से अंश की ओर। फॉर एग्जाम्पल के लिए जैसे मान लीजिए कि ह्यूमन बॉडी, ह्यूमन बॉडी के बारे में आप बता रहे हैं तो इसके अंतर्गत कितनी हड्डियां हैं, कितनी मांसपेशियां हैं और क्या-क्या कंडीशंस है हमारे ह्यूमन बॉडी के अंदर, ये आप बताते हैं। तो सबसे पहले आप बताएंगे कि 206 हड्डियां होती है ह्यूमन बॉडी के अंदर और छह सौ उनतालीस मांसपेशियां होती है। बट उसके अंतर्गत आप डिटेल में जाएंगे कि कौन सी मांसपेशी कहाँ पर है, कौन सी हड्डी का नाम क्या है, और उन सभी हड्डियों के बारे में डिटेल में जब आप वन बाय वन बताते हैं तो वो क्या होता है, पूर्ण से। सबसे पहले आपने पूर्ण चीज़ें बता दी और फिर आप उसके अंश के बारे में बता रहे। तो इस शिक्षण सूत्र का यूज़ हम कब करते हैं, जब आपको कोई चीज़ कंप्लीट पता हो और उससे हम छोटे छोटे भागों की ओर जाते हैं। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया कि पूर्ण से अंश की ओर शिक्षण प्रक्रिया में मुख्य तत्व क्या है, यानी कि इसमें मुख्य तत्व क्या होते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, आपको मैंने एक सेंटेंस के दौरान भी बताया हुआ है कि जब आप एक वाक्य को पढ़ते हैं, जैसे कि मैं घर मैं घर जाता हूँ। अब देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर आप देखेंगे कि मैं घर जाता हूँ, ये एक सेंटेंस है जिसमें अगर मैं शब्द की बात करूँ तो मैं एक शब्द है, घर एक शब्द है, जाता एक शब्द है और हूँ एक शब्द है। ठीक, तो ये पूरा सेंटेंस है कई सारे शब्दों से मिलकर बना। अगर मैं स्टूडेंट्स यहाँ पर घर को ही, यानी घर जो शब्द इसको ही तोड़ने लग जाऊँ तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, घ हो जाएगा आपका व्यंजन और आ हो जाएगा इसका क्या, स्वर। ठीक, तो और इसके बाद र हो जाएगा आपका व्यंजन और इसके बाद ए हो जाएगा आपका स्वर। तो स्टूडेंट्स ये क्या है, ये आपके वर्ण हैं, यानी कि ये वर्ण है और ये देखिए चार वर्ण मिलकर ये एक शब्द बना है दो अक्षरों का। ठीक, तो इस तरीके से मतलब आप पहले आपने एक सेंटेंस बताने की पूर्ण चीज़ें बता दी और फिर आप उस सेंटेंस के जितने भी पॉइंट्स हैं उन पॉइंटों के बारे में डिटेल करते हैं, अलग-अलग भागों के बारे में डिटेल में बताते हैं। तो कहीं ना कहीं ये शिक्षण सूत्र के मुख्य तत्वों के अंतर्गत आते हैं। इसलिए यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि पूर्ण से अंश की और इस शिक्षण प्रक्रिया में मुख्य तत्व क्या-क्या दिए जाते हैं। ऑप्शन फर्स्ट है वाक्य, ऑप्शन सेकंड है शब्द, ऑप्शन थर्ड है वर्ण और ऑप्शन फोर्थ है ये सभी। तो आप देख सकते हैं कि सबसे पहले आपने पूरा सेंटेंस दिया यहाँ पर, उसके बाद आपने उसके शब्दों के बारे में बताया। अब अगर इसके चारों शब्दों के बारे में डिटेल करेंगे तो बहुत सारे वर्ण आपके देखने को मिलेंगे। तो ये सभी पॉइंट्स जो हैं वो उसके मुख्य तत्व के अंतर्गत आते हैं, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका डी। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे और इस क्वेश्चन के सेंस को भी सही ढंग से लगा पा रहे होंगे कि एग्जामिनर का जो माइंडसेट है वो किस तरीके से क्वेश्चंस को बनाते हुए सोचता है और हमें उनके उस माइंडसेट को पकड़ना होगा, तभी हम क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक पहुंच पाएंगे। आशा करता हूं कि यहाँ तक जो भी मैंने अभी तक आपको बातें बताई हैं वो सभी आप इजीली समझ पाए होंगे। अगर इनसे रिलेटेड कोई भी डाउट्स आपके मन में है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, मैं कोशिश करूंगा कि आपके डाउट्स को क्लियर करूं। और अगर आपको ये सारे पॉइंट्स अच्छे लगे हों, आपको ये क्लासेस अच्छी लगी हो, तो आप कमेंट सेक्शन में अपनी जो अभिव्यक्ति है उसको व्यक्त कीजिए ताकि मैं आपकी भावनाओं को समझ पाऊँ और मैं इसी तरीके के और बेहतरीन इंटरेस्टिंग वीडियो आपके सामने लेकर आऊँ, जिससे आपके सभी डाउट्स इजीली क्लियर हो पाएँ। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि इसी तरीके के इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट के साथ मैं आपके लिए SUPER-TET 2022 तक अंत तक जुड़ा रहूँगा और आपके सिलेक्शन में अहम योगदान दूंगा। धन्यवाद। जय हिंद।